एक बड़ी खबर आ रही है और यह अच्छी खबर है बिहार में BPSC CDPO की परिक्षा को लेकर छात्र इंतजार कर रहेते हैं कि कब उनका रिजल्ट आएगा और वो कब जो है इसका मेंस के एक्जाम देंगे तो बहुत अच्छी खबर आ चुकी है और साथ में आंसर की भी दिय गया है तो चलिए इसके ऊपर चलते हैं और इसके ऑफिशिल वेबसाइट पर लेकर सीधे ही और इसके बारे में सारा अपडेट करते हैं चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा और हम है BPSC के ऑफिशिल वेबसाइट पर जहां से बेले तो आप यहां पर आंसर के देख लिजेगा कैसे मिलाना है आपको यहां पर ध्यान से देखिएगा जो भी चात्र या चात्रा का सेलेक्शन हुआ है वो फाइनल आंसर की यहां पर चेक कर सकते हैं आपका यह जो है कोशन नंबर ऑफ स्रीज एक लिए है जो की आंसर जो है यहाँ पे दिया गया है और question number जो series B का जिनके पास था उनका answer series दिया गया है और question number जो C है जिनके पास और question number जो D हैंके पास उनका यह answer series दिया गया है तो आप check किजिएगा यहाँ पे देखें जो question number A का है ना question number जो series है आपका A इसमें पहला question, उसका answer क्या है? C है. जो question number B में है, यह ध्यान देखेगा, series B में है, उनका 32 वाला same question है, जो कि इसमें है. तो वही 32 का answer क्या है? यहाँ पर C है. तो इस तरीक के से मिलाना है? अब यहाँ पर series C है, इनका answer C होगा, और यह series D में 114 question है, उसका अंसर सी है तो यह इस तरह से आंसर आपको मिलाना है तो दूसरे का उत्तर जो है बी है और यहां पे 33 का उत्तर भी है चाछट का भी है और 114 का भी है यह आप इस तरह की से मिलाएंगे तो समझ गये यहां पे आप अपने आंसर को कैसे चेक करना है तो यह दोस्तों आपको उदादे कि यह जो एक्जाम होई थी यह 15 तारी को एक्जाम होई थी 15 मई को 2022 में और इसका रिजेट फाइनल घोशित कर दिया गया है अब सीदे इसके नोटिफिकेशन पर चलते हैं यहा और चातर हैं 320 लोगों को यहां पर रिजेक्ट किया गया है आप लोग गलती करते हैं जो गलती का भुपतान भी आप लोगों को यहां पर देना पड़ रहा है जिसमें कि 33 ऐसे उमिद्वार थे जो कि उम्र उत्तर पत्रक में अपना रॉल नंबर नहीं ड़ले थे सही से अनुग्रमांग नहीं अंकित किये थे अच्छा एक उमिद्वार को यहां पर हटाया गया है रॉल नंबर शीट अध्वा प्रवेश पत्रक की कार्याल है प्रतीप पर हस्ताक्षर ही नहीं किये थे यहां पर चोटी-चोटी गलती है जो आप लोग कर रहे हैं यह आप लोगो 67 भारी पड़ सकता है 288 भी द्वार ऐसे हैं जिनके द्वारा OMR का उत्तर पत्रक है उनको जो पुस्तिका है उस रिंखला की अंकित ही नहीं किये थे यहां पर OMR सीट नंबर ही अंकित नहीं किये थे बताई ऐसे लोग 288 है तो अगर हो सकता है कि इन में से सेलेक्टेट भी हो सकते थे कुछ तो उसके प्राप्तां के अनुसाइब तैयारी की गई संजुक्त मेगासुची यानय कि जो यह रिजल्ट दिया गया है या IRS चेस्ट इसके लिए यहां 883 लोग का चैन हो गया यानि कि लगबग 16 गुना यहां पर रिजल्ट दिया गया है तो आप लोग अपना रॉल नंबर यहां पर मिला सकते हैं और एक हमारे छात्रा यहां पर प्रियंका का हुआ है रिजल्ट जिन्होंने अपना रॉल नंबर भेजा था और उनका के त्यारी किजिए और अच्छे से इसका एक्जाम निका लिए तो कि यह जो है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और अच्छी वेकेंसी है बीपीएसी का ही वेकेंसी पहले बीपीएसी के फूरू दिया जाता था लेकिन अब इसको अलग से एक एक्जाम कंडेट कर है और जेनरल कटेगरी में 336 है यहां पे जो कमजूर वर्ग से आते 112 है और जो अनुस्टी जाती से हैं वहां पे 158 है और अत्यांत पिछड़ा से 135 और पिछड़ा वर्ग से 120 है यहां पे कोटी वार सेलेक्शन हुआ है तोटल यहां पे 883 विद्वारों का चैन कर लिया ग लिए यहां पर यहां पिया है द artist यहां प्यान रखे या अब यहां पर इक कोरेख सकते हैं और BC category में आप male category को आदेखते हैं तो 103 मातर दो number का फरक है तो आप लोग 67th BPSC अगर आप देने जा रहे हैं तो थोड़ा साउधान रहेगा आप category में होते वे भी बाहर हो सकते हैं ठीक है और unreserved female का अगर बात करें तो 100 है यहाँ पर से ध्यान रखेगा और वहीं पर BC female को लेकर 98 यहाँ भी दो नंबर का फरक है अब देखे कट अब इतना बगल मतलब अगल बगल में क्यूं है एक एक नंबर दो दो नंबर से कट अब का यहाँ पर सेनारियो इसलिए है तो यह बड़ी तादाद है चुकि वेकेंसी यहाँ पर 55 है और एक लाक लोग लगबग एक्जाम दे रहे है तो जहिर सी बात है कि cut-up तो हाई जाना है यहाँ पर यहाँ पर बाकी 100 EWS की बात कर लें तो 102 है और वहीं पर अगर हम बात कर लें दोस्तों यहाँ पर EBC का तो सीम यहाँ पर cut-up है तो आप जेनरल EWS में हो यह EBC female category में हो कोई फरक नहीं पड़ता यहाँ पर 96 यहाँ पर जब SC का cut-up गया है तो 96 यहाँ पर EBC female cut-up देख सकते हैं यहाँ पर है ना यह में cut-up आप लोगों क्यों देख ला रहा हूं बस सचेत रहिएगा 67 में भी यहाँ पर नौ लाग से उपर छात्रों ने फॉर्म बढ़ रहा है और फॉरम का संख्या कितना है सीट का संख्या कितना है तो सीट का संख्या मात्र यहाँ पर कितना 802 है समझ गये तो competition यहाँ पी टफ होगा टार्गेट 120 का रखिएगा 120 टार्गेट रखिएगा कि 120 पोशन एकुरेसी में रहे तब जाके आपका कहीं न कहीं पीटी में सेलेक्शन होगा तब आप मेंस के क्वालिफाई होंगे यही सी कारण से में यह कट अपको यहाँ पर दिखला रहा हूं और बहुत सारे सुपकाउनाओ के साथ यहाँ पर बताना चाहता हूं कि आप लोग यहाँ पर अपना जो है मेंस की त्यारी में लग जाए जितने भी छात्रों का सेलेक्शन हुआ है और इस वीडियो की माद्यम से अपडेट देना था आप लोग को और जो प्रारंभीक परिक्षा है उसका जो आप लोग है चेक कर सकते अपना मार्शेट कितना नंबर आया है आप लोग को अनुक्रमांग और जनमतित्री डालकर या फिर अपना रेजिस्ट्रेशन और डेट ऑ इस वीडियो के माद्यम से जो कि हमने आप तक साजा किया है अगर आपके कोई डाउट है यहां पर तो आप प्लीज कमेंट सेक्षन में कमेंट करके भी ज़रूर पूश लिजेगा अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही जैहन